रामायण की शुरुआत भगवान Shri Ram के जीवन की अद्भुत कथा से होती है। इसकी रचना महर्षि वाल्मीकि ने की थी। रामायण का आरंभ इस प्रकार है। वन, वाल्मीकि का शोक और रामायण की रचना। महर्षि वाल्मीकि, जो एक महान ऋषि थे, एक बार नदी के किनारे तपस्या कर रहे थे। वहां उन्होंने एक क्रौंच पक्षी, खुंज पक्षी को देखा, जिसे एक बहेलिए ने मार दिया था। उस क्रौंच पक्षी का जोड़ा दुख में विलाप कर रहा था। ये दृश्य देखकर वाल्मीकि के हृदय में करुणा उत्पन्न हुई और उनके मुख से एक श्लोक फूट पड़ा। श्लोक, मां निषाद प्रतिष्ठा त्वम गमा शाश्वती समा यत क्रौंच मिथुना देकम वदी काम मोहितम। इस श्लोक में वाल्मीकि ने बहेलिए को श्राप दिया कि उसने निर्दोष क्रौंच पक्षी को मारा। इस घटना के बाद भगवान ब्रह्मा ने वाल्मीकि से कहा कि वह Shri Ram के जीवन की कथा को श्लोकों में पिरोकर महाकाव्य का निर्माण करें। इस प्रकार वाल्मीकि ने रामायण की रचना शुरू की। दशरथ और राम का जन्म। कथा का आरंभ अयोध्या नगरी से होता है, जहां के राजा दशरथ के चार पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। इनमें Shri Ram सबसे बड़े थे और उन्हें विष्णु का अवतार माना जाता है। विश्वामित्र का आगमन। ऋषि विश्वामित्र राजा दशरथ के पास आते हैं और उनसे राम और लक्ष्मण को राक्षसों के संहार के लिए अपने साथ ले जाने की अनुमति मांगते हैं। दशरथ संकोच के बावजूद विश्वामित्र के आग्रह पर सहमत हो जाते हैं। इस प्रकार राम और लक्ष्मण ऋषि विश्वामित्र के साथ वन में जाते हैं। फोर, ताड़का वध और अहिल्या उद्धार। राम और लक्ष्मण ने जंगल में ताड़का राक्षसी का वध किया और कई अन्य राक्षसों का संहार किया। इसी दौरान उन्होंने गौतम ऋषि की पत्नी अहिल्या का उद्धार भी किया, जो शापित थी। फाइव, जनकपुरी और Sita स्वयंवर। ऋषि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेकर जनकपुरी पहुंचे, जहां राजा जनक अपनी पुत्री Sita का स्वयंवर आयोजित कर।